Hello and welcome to Techinfo Y T. तो प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पर नोड सर्वर क्रिएट किया था। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमने जो है एक मैसेज प्रिंट कराया था, हेलो फ्रॉम नोड सर्वर। तो अब हमको क्या करना है, बैकएंड पर काम करना है। तो उसके लिए हम क्या करने वाले हैं, MongoDB का यूज करेंगे। तो आप क्या करें, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन पर जाएं, यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना है MongoDB dot com पर। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, क्लाउड डेटाबेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए क्लाउड और एटलास, तो इस पर क्लिक करेंगे आप तो देखिए यहाँ पे आपको क्या मिलता है, पाँच सौ एम बी का कुछ फ्री डेटा भी मिलता है यूज करने के लिए, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। बाकी इसकी स्पेसिफिकेशन यहाँ पर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है, तो आप एक बार ज़रूर पढ़ें और कैसे काम करता है, क्योंकि अगर फर्स्ट टाइम आप यूज़ कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि MySQL से MongoDB totally different होता है। MySQL एक रिलेशनल डेटाबेस है और MongoDB एक NoSQL database है। तो ये डिफरेंस आप यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं, आपको अच्छा डॉक्यूमेंटेशन उसका मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ट्राई फॉर फ्री पर भी क्लिक कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, देखिए क्लाउड है MongoDB, यहाँ पे आपको इसके फीचर्स मिल जाएंगे। अगर आप न्यू हैं तो यहाँ पे आपको रजिस्टर करना पड़ेगा और एग्जिस्टिंग यूजर है तो सिंपली आपको साइन इन करना पड़ेगा। तो मेरे पास एक ऑलरेडी अकाउंट है, मैं चेक कर लेता हूँ वो काम कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, लॉगिन कर लेता हूँ और तब तक के लिए मैं क्या करता हूँ, इस लॉगिन को जो है कट कर देता हूँ, क्योंकि तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, साइन अप का प्रोसेस या लॉगिन का प्रोसेस जो है कट कर देता हूँ और डायरेक्टली आपको जो है मेन पेज यहाँ पर शो करके बता दूंगा। तो देखिए जैसे आप लॉगिन कर लेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा। तो हो सकता है आपको कुछ इंटरफेस इसका चेंज नजर आए, क्योंकि ये रेगुलरली अपडेट करते हैं, रेगुलरली तो नहीं लेकिन इसमें कुछ चेंजेस होते रहते हैं, तो हो सकता है आपको कुछ इसमें डिफरेंस मिले। तो यहाँ पे क्या है, कनेक्ट टू एटलास, हमको इसकी ज़रूरत। और यहाँ पे देखिए ऑल क्लस्टर है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लस्टर्स जो है शो करेगा। I think एक ही क्लस्टर मिलता है हमको क्रिएट करने के लिए, वो मुझे तो याद नहीं मैंने कब क्रिएट किया था। देखते हैं यहाँ पर क्लस्टर है क्या हमारे पास। ओके, यहाँ पे है, I think एक क्लस्टर है ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ, तो ठीक है इसको रहने देते हैं। मैं वापस से बैक आता हूँ। अगर आप न्यू हैं तो आपको वहाँ पर क्लस्टर क्रिएट करना पड़ेगा। बहुत सिंपल है, वहाँ पर क्लस्टर के लिए आपको सिर्फ क्रिएट क्लस्टर का ऑप्शन नजर आ जाएगा। उसके बाद में कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पे देखिए बिल्ड अ डेटाबेस, तो यहाँ पे आप क्या करें, सिंपल इस पर क्लिक करें और यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आप ये पहला वाला सेलेक्ट करें, मजाक कर रहा हूँ, सिंपली जो आप फ्री वाला यहाँ पर क्रिएट करें तो यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा स्टार्टिंग एट फ्री। तो पैसे क्यों देना, पहले टेस्ट करें, उसके बाद में लगे आपको यूज़ करना है तभी आप जो है यहाँ पर। और पेड भी कब यूज़ करें आप, जब ऑफिशियली आपके पास कोई प्रोजेक्ट है जिसके लिए आपको जो है अच्छे खासे पैसे मिल रहे हैं, तभी आप जो है MongoDB का यूज़ करें।
वरना आप क्या कर सकते हैं, MySQL के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आप क्या करें, क्रिएट पर क्लिक करें तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा इसका इंटरफेस। शेयर्ड है तो डेडिकेटेड सर्वरलेस, इसकी तो अभी ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप क्या करें, शेयर्ड पर क्लिक करें और यहाँ पे आप प्रोवाइडर चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास ए डब्ल्यू एस काफ़ी अच्छा चलता है तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ मुंबई का सर्वर, क्योंकि मैं इंडिया से हूँ। अगर आपके नज़दीक में जो भी है तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली भी बता देता है आपको। तो मोस्टली ये छः है टॉप इनके सर्वर्स जो कि एक्टिव रहते हैं, आ, सात है, नीचे भी एक है। तो आप कुछ भी क्लिक कर सकते हैं, जैसे गूगल क्लाउड, एजूर, ये भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन A W S I think ज़्यादा फास्ट है। और इसके बाद में आपका देखिए यहाँ पे पाँच सौ बारह एम बी का आपको स्टोरेज मिलता है, जो कि बहुत है, I think काफ़ी है, इतना इतना तो हमारे पास डेटा भी नहीं रहने वाला। तो सिंपली आप क्या करें, आप क्रिएट क्लस्टर पर क्लिक करें और यहाँ पर है कैप्चा, यहाँ पे सेलेक्ट कार्ड्स, ओके, और वेरीफाई। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पे आपको मैसेज मिलेगा कि आपको दो से तीन मिनट यहाँ पर रुकना पड़ेगा, क्लस्टर को क्रिएट होने के लिए टाइम लगता है। तो तब तक के लिए आप क्या करें, यहाँ पर वेट कर लें। जैसे ये क्रिएट हो जाए तो मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो यहाँ पे सक्सेसफुली जो हमारा क्लस्टर क्रिएट हो चुका है, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास दो सौ पचास एम बी का जो हमको स्पेस यहाँ पर मिल चुका है। अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर क्रिएट की मदद से भी डेटाबेस क्रिएट करते हैं, या फिर हम क्या करेंगे, मैनुअल जो है डेटाबेस क्रिएट करेंगे हमारे एप्लीकेशन के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक मेथड है, या फिर आप इसे बटन कह लीजिए यहाँ पे क्लस्टर के लिए कनेक्ट का। तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से जो है आपको क्रिएट करना है एक user name and password connection string. तो देखिए यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शंस है, add your current I P address. तो देखिए करंट I P address आप तभी यूज़ करें जब आप जो है एक ही सिस्टम से इसको यूज़ करेंगे। अगर आप मल्टीपल सिस्टम से यूज़ करेंगे तो प्लीज़ आप इसको यूज़ ना करें। सिंपली आप क्या करें, यहाँ पर अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर, तो हम भी इसी का इस्तेमाल करेंगे कि कहीं से भी हम इसको यूज़ कर पाए। तो इतना लिख देते हैं हम और ऐड I P address इस पर क्लिक कर देते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे हमको मैसेज मिल जाएगा I P address has been added access list में, यानी कि कहीं से भी हम इसको एक्सेस कर सकते हैं। इसके बाद में हमारे पास क्या है, यूजर नेम, तो मैं यहाँ पे रखता हूँ techinfoyt और आपको यहाँ पे पासवर्ड ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पासवर्ड भी, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रिएट डेटाबेस यूजर। सक्सेसफुली जो है हमारे पास कनेक्शन क्रिएट हो जाएगा। अब चूज कनेक्शन मेथड, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए हमारे पास क्या है, यहाँ पर देखिए connect to your application, connect with MongoDB shell और कनेक्ट यूजिंग MongoDB compass. तो हम क्या कर सकते हैं, MongoDB compass का यूज कर सकते हैं।
या फिर अगर आप रोबो थ्री टी जानते होंगे तो आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, कनेक्ट यूजिंग MongoDB कॉम्पास। तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, एक कनेक्शन स्ट्रिंग। और अगर देखिए यहाँ पे select operating system and download MongoDB Compass, अगर आपके पास कॉम्पास डाउनलोड नहीं है तो आप यहाँ पर से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे पास है तो कॉम्पास तो नहीं है, मेरे पास दूसरा सॉफ्टवेयर है। तो यहाँ पर आप मैं क्लिक कर देता हूँ I have MongoDB Compass, और यहाँ पर मेरे पास है कनेक्शन स्ट्रिंग। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको क्लोज कर देता हूँ। तो ऐसा नहीं है कि आप इसको बाद में कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते, सिंपल वापस कनेक्ट पर क्लिक करें और फिर आप क्या करें MongoDB Compass, तो फिर से आपको जो है इसकी स्ट्रिंग मिल जाएगी कनेक्शन के लिए। तो यहाँ से हमने कॉपी कर लिया। अब देखिए यहाँ पे MongoDB के अंदर जो है यहाँ पर सॉफ्टवेयर पर क्लिक करेंगे तो एक कम्युनिटी सर्वर है और यहाँ पर कॉम्पास है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस कॉम्पास का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इससे होगा क्या कि ब्लैक स्क्रीन पर आपको खेलने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आपको एक जी यू आई मिलेगा जिसमें आप जो है इजीली जो है MongoDB को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि इस तरीके से यहाँ पर कुछ इसका इमेज है, कैसे काम करता है आप देख सकते हैं। और आप क्या कर सकते हैं, इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस है। मेरे पास क्या है, रोबो थ्री टी है। जैसा कि मैं ओपन करके बता देता हूँ, मेरे पास है रोबो थ्री टी। कुछ इस तरीके से इंस्टॉलेशन के बाद इसका इंटरफेस नजर आता है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अच्छा इसको भी मैं एक बार बता देता हूँ कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आप क्या करें, एक न्यू पेज ओपन कर लें। यहाँ पे मैं गूगल ओपन कर देता हूँ और यहाँ पे हमको टाइप करना है रोबो थ्री टी। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा रोबोमोंगो डॉट ऑर्ग, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ से आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए इसमें दो वर्जन है, I think एक फ्री है और एक यहाँ पर पेड मिलता है। तो सिंपली आप क्या करें, robo three T only download करें, स्टूडियो आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, वरना काफ़ी लोड बढ़ जाएगा आपके सिस्टम पर। अगर ज़्यादा रैम नहीं है आपके सिस्टम की तो सिंपली आप क्या करें, रोबो थ्री टी को ही डाउनलोड करें। तो इतना समझ में आ गया आपके। अब चलते हैं वापस रोबो थ्री टी पर। मेरे पास देखिए ऑलरेडी दो कनेक्शन है। अब ये टू सेवन जीरो वन क्या है, ये लोकल कनेक्शन था। अब हमारे पास क्या है, क्लस्टर से आ रहा है ना। देखिए यहाँ पर इस डेटाबेस से हमारे पास कनेक्शन आ रहा है। तो यहाँ पर MongoDB का कनेक्शन ये वाला है हमारे पास। तो इसको यहाँ से आपको क्या करना है, कॉपी करना है और यहाँ पर एक न्यू यहाँ पर क्लस्टर क्रिएट करना है, क्लिक करना है। अब हमारे पास कनेक्शन जो है फ्रॉम एस आर वी से, तो इस एस आर वी से क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पे आप क्या करें, लिंक पेस्ट कर दें सबसे पहले। यहाँ पे आप क्या करें, लिंक को पेस्ट कर दें और पासवर्ड के बदले आप क्या करें, इस पैरेंथेसिस के ब्लॉक कट कर लें और आपका पासवर्ड यहाँ पर पेस्ट कर लें। और उसके बाद में आप क्या करें, यहाँ पर फ्रॉम एस आर वी पर क्लिक करें और यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो टेस्ट, तो देखिए यहाँ पे कनेक्शन जो है सक्सेसफुली जो है ऑथराइज हो चुका है। तो मैं इसको क्लोज करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको सेव कर लेता हूँ। और यहाँ पर हमारे पास है न्यू कनेक्शन। अच्छा, नेमिंग में इश्यू हो रहा है तो मैं क्या करता हूँ, इसको एडिट कर देता हूँ और इसका नाम रख देता हूँ मैं Pizza shop. Okay, यहाँ पे मैंने इसको सेव कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो जैसे कनेक्ट करूंगा तो देखिए यहाँ पर सिस्टम और रेप्लिका सेट थ्री कुछ इस तरीके से ऑप्शंस नजर आ रहा है। तो ठीक है ना, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। अब जो है सक्सेसफुली जो है हमारा MongoDB database जो है कनेक्ट हो चुका है। तो हमको क्या है, बार बार जो है यहाँ पर इसको ओपन करने की ज़रूरत नहीं। तो बार बार हम जाएंगे MongoDB dot com, वहाँ पे लॉगिन करेंगे, फिर वहाँ से जो डेटाबेस को एक्सेस करेंगे। उससे अच्छा है कि हम डायरेक्टली जो है हमारे पास एक I D E है जिसके थ्रू हम जो है डेटाबेस को एक्सेस कर सकते हैं। अब हमारे पास जो है यू आर एल के थ्रू हमने जो है कनेक्ट कर चुके हैं, तो हम जो है कितनी भी बार और कितनी भी देर तक इसको यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपके समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, एक डेटाबेस क्रिएट करेंगे, यानी कि हमारे नोड सर्वर के अंदर एक फाइल क्रिएट करेंगे जिसकी मदद से हम जो है यहाँ पर कनेक्ट करेंगे हमारे डेटाबेस से।